Electromagnetic Theory-1 और चैप्टर नंबर 2 है जो हम कंटिन्यू करेंगे आज। और टॉपिक है 2.2 divergence and curl of electric field. और ऑफ कोर्स हम बुक जो यूज़ कर रहे हैं वो थर्ड एडिशन है ग्रिफिथ का। लास्ट लेक्चर में हमने ElectricField देख ली थी कैसे कैलकुलेट करनी है बाय यूजिंग कूलम्ब्स लॉ, और ये देखा था कि आपके पास ElectricField में जो कैलकुलेट करने के लिए हमें एक इंटीग्रल सॉल्व करना पड़ता है। तो इंटीग्रल सॉल्व करना वो कोई आसान काम नहीं है। तो इन प्रिंसिपल वैसे तो हमने अगर आपके पास गिवन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आप ElectricField लिख लेते हैं स्टैटिक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक का प्रॉब्लम जो है ना वो ख़त्म हो जाता है। बस यही इलेक्ट्रोस्टैटिक की डिमांड होती है कि आपके पास गिवन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, उसके लिए आपने लिखनी है ElectricField. लेकिन चूँकि वो इंटीग्रल कैलकुलेट करना आसान काम नहीं है, इसलिए बाकी जो इलेक्ट्रोस्टैटिक में रह जाती है वो टूल्स हैं। वो टूल्स किस के लिए हैं? ElectricField कैलकुलेट करने के लिए आसान तरीके से। एक टूल आज हम डिस्कस करेंगे और वो है हमारे पास बेसिकली GaussLaw. GaussLaw हमें हेल्प आउट करेगा कि चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की, गिवन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की ElectricField कैलकुलेट करने में। और हमारे पास मकसद वही रहेगा कि चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की आपने ElectricField फाइंड आउट करनी है स्टैटिक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। तो इन प्रिंसिपल ये हो सकता है कि हम हमारे पास जो जनरल एक्सप्रेशन है ElectricField का, हम उसके उसको ही वहीं से स्टार्ट लें और ElectricField की Divergence कैलकुलेट करने। लेकिन हम एक पाथ जो आ, आ, लेंगे वो है क्वालिटेटिव पाथ, और देखें कि आहिस्ता आहिस्ता कैसे जो ऑलरेडी हमारे पास चीज़ें हैं उससे कैसे हमारे पास एक कॉन्सेप्ट बिल्ड किया जा सकता है। तो पहला है FieldLines. तो कंसिडर करें हमारे पास एक point charge है और point charge के लिए अगर आप FieldLines ड्रॉ करें तो आपके पास एक तरीकाकार ये है कि जो हमने कन्वेंशन ली है और कन्वेंशन हमारे पास है कि हमारे टेस्ट चार्ज हमेशा हमारे पास पॉजिटिव होगा। तो एक पॉजिटिव चार्ज है उसकी वेसिनिटी में आप टेस्ट चार्ज रखते हैं। अगर आपने ElectricField कैलकुलेट करनी है, टेस्ट चार्ज जैसे आपने प्लेस किया और टेस्ट चार्ज हम यूज़ कर रहे हैं इसको, टेस्ट चार्ज प्लेस किया, इसके ऊपर आप फोर्स मेजर करोगे तो पॉजिटिव चार्ज की वजह से पॉजिटिव टेस्ट चार्ज पर जो फोर्स होगी वो इसको रिपेलिंग फोर्स होगी और इसको अवे मूव करेगी। तो इस टेस्ट चार्ज पे फोर्स लग रही है वो है एफ, और एफ में से अगर आप क्यू निकाल लें तो आपके पास बाकी रह जाएगी ElectricField. अगर आपको इधर ElectricField चाहिए तो आप यही काम करोगे और आपको ये डायरेक्शन मिलेगी। और ElectricField की डायरेक्शन और फोर्स वही होगी जो फोर्स की डायरेक्शन है, क्योंकि क्यों तो हमारे पास जो है स्केलर क्वांटिटी है।
तो इस तरह से जब आप ड्रॉ करोगे तो आपको नज़र आएगा जो ये फील्ड लाइन जो वेक्टर्स हैं ये अवे जा रहे हैं फ्रॉम point charge, ठीक है, पॉजिटिव point charge. और जो वेक्टर्स की, जिन वेक्टर्स की जो लेंथ है वो ज़्यादा है तो इसका मतलब है यहाँ पे हमारे पास स्ट्रेंथ ज़्यादा है ElectricField की, और जिन वेक्टर्स की, जैसे वेक्टर की लेंथ कम होती जा रही है तो इसका मतलब है उनकी स्ट्रेंथ डिक्रीज होती चली आ रही है। और जो डायरेक्शन है वो हमें बता रही है डायरेक्शन ऑफ ElectricField. तो ये है मेरे पास वेक्टर पिक्चर। तो इसको अगर आप कंबाइन कर लें इन लाइंस को, इन लाइंस इसके ऊपर सिर्फ एक ही लाइन ड्रॉ कर दें, जैसे ये वेक्टर आपके पास है, तो हमारे पास एक और रिप्रेजेंटेशन आ जाती है। ये मेरे पास है इसी तरह जिस तरह मैंने अभी आपको जिस पॉइंट पे मैंने ElectricField बताई थी उस पॉइंट पे टेस्ट चार्ज रखा और ElectricField फाइंड आउट की, और इसी तरह जहाँ जहाँ हमने ElectricField ड्रॉ करनी थी वहाँ पे point charge रख के हमने फोर्स देखी, उसमें से चार्ज निकाल के निकाल लिया और हमारे पास बाकी रह गई फील्ड। तो ये जो वेक्टर ड्रॉ किए थे मैंने उन सबको मिला दिया, ठीक। तो ये हमारे पास रिप्रेजेंटेशन आ जाती है FieldLines। आप पास ये डिस्ट्रीब्यूशन है, आपके पास ये और डिस्ट्रीब्यूशन कॉम्प्लिकेटेड भी हो सकती हैं, जैसे ये प्लस और माइनस चार्ज है। तो इस तरह हमने आपने हर मरतबा ऐसे ही करना है कि लेट से मैंने यहाँ पे फील्ड फाइंड करनी है तो मैं पहले ये करूँगा, इसकी वजह से फोर्स देखूँगा, ठीक है, तो उसमें से टेस्ट चार्ज निकालूंगा, तो मेरे पास इस पॉजिटिव चार्ज की वजह से ElectricField आ गई, और जो कि होगी ई पॉजिटिव कह लें। और नेगेटिव चार्ज की वजह से भी मुझे यहाँ पे बाद में फील्ड फाइंड करनी है, और वो होगी नेगेटिव चार्ज की वजह से फील्ड, ये negative divide by Q, test charge निकालिए इसमें से, बाकी फील्ड हमारे पास रहेगी ElectricField नेगेटिव चार्ज के पास। इन दोनों का सम कर देंगे तो इस पॉइंट पे हमारे पास आ जाएगी, वेक्टर सम होगा बेसिकली वो डायग्राम के लिए। तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगी field due to both charges. तो आप हर पॉइंट पे ऐसे ड्रॉ करेंगे, आ, दोनों चार्जेस का जो दोनों ElectricField का जो सम होगा वो आप रिजल्टेंट यहाँ पे ड्रॉ करोगे तो आपके पास फील्ड लाइन पिक्चर आ जाएगी। FieldLines में हमें कुछ इस तरह से महसूस होता है कि हमने जो स्ट्रेंथ थी, जो एरो हेड एरो की लेंथ में वो एम्बेडेड थी कि लेंथ जितनी लेंथ होगी वेक्टर की उत, उतनी स्ट्रेंथ होगी इस पॉइंट पे ElectricField की, वो हमने लूज़ कर दी है, बज़ाहिर ऐसे लगता है। लेकिन आप ये देखें, देखिए एरो हेड तो हमारे पास है, एरो हेड यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी एरो हेड है, तो ElectricField के डायरेक्शन में कोई मसला नहीं है। जिस चीज़ में हमें मसला नज़र आ रहा है वो है कि आपके पास स्ट्रेंथ हम कैसे डिनोट करेंगे, यहाँ पे तो लेंथ से करें तो यहाँ पे कैसे होगा। तो यहाँ पे स्ट्रेंथ आप डिनोट कर सकते हैं डेंसिटी ऑफ FieldLines की, कि जहाँ पे FieldLines की डेंसिटी ज़्यादा है वहाँ पे आपके पास ElectricField की स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी, जैसे कि ये, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे एक अगर आप इतना प्लेन ड्रॉ करें या हार्ड ड्रॉ करें तो आपके पास आती है ElectricFieldLines तीन पास कर रही हैं, और जबकि इतना ड्रॉ करें ये तो आपके पास यहाँ पे आती है, तो यहाँ पे स्ट्रेंथ आपके पास ज़्यादा है और यहाँ पे स्ट्रेंथ कम है। तो अगर आप एक और तरीकाकार भी हो सकता है कि हम देखना चाहें कि इसके ऊपर सर्कल ड्रॉ करें और देखें सर्कल में कितनी Field Lines उसमें से पास कर रही हैं। तो ये देखें, ये सर्कल मैंने ड्रॉ किया, सर्कल में से जितनी Field Lines ड्रॉ कर रही हैं तो number of field lines divide by circumference वो हमारे पास हो जाएगी, ये डेंसिटी हो जाएगी, Field Lines की हमारे पास डेंसिटी आ जाएगी। लेकिन इसमें मसला ये है कि जो हमें पता है कि ElectricFieldLines, ElectricField की जो स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज होती है inversely proportional to R square, ठीक है, inversely proportional to R square. लेकिन जो सर्कल का सरकमफेरेंस है वो टू पाई are है, तो ये आपको नज़र आता है कि ये डिक्रीज हो रही है strength inversely proportional to R, लेकिन ElectricField कैसे डिक्रीज होती है, वह है आर स्क्वायर पे। तो हमारे पास यहाँ पे ऐसे लगता है कि जो स्ट्रेंथ बिल्कुल वैसे नहीं मिल रही हमें जैसे कि इस पिक्चर में थी। इस पिक्चर में हमारे पास जो स्ट्रेंथ डिक्रीज हो रही है वो है one over R square ElectricField vector picture, और फील्ड लाइन पिक्चर में हमारे पास अगर हम सरकमफेरेंस लेते हैं सर्कल का तो वन ओवर are से है। लेकिन याद रहे कि हमारे पास ये सिर्फ रिप्रेजेंटेशन है, जबकि जो ElectricFieldLines actually जो होती हैं वो थ्री डायमेंशन में होती हैं, ठीक है। तो थ्री डायमेंशन में अगर आपने सारी ElectricFieldLines किसी रीजन में से कितनी पास करी हैं तो आप सर्कल नहीं ड्रॉ करोगे, आप ड्रॉ करोगे स्फेयर, ठीक है। हम ड्रॉ करेंगे स्फेयर ड्रॉ करेंगे। तो स्फेयर जब ड्रॉ करेंगे तो उसका आप देख लें कि एरिया होता है number of field lines divide by area, वह है फोर पाई आर स्क्वायर. तो जब आप ये सरकमफेरेंस लेंगे तो जो स्ट्रेंथ होगी ElectricFieldLines की इस पिक्चर में भी वन ओवर आर स्क्वायर की प्रोपोर्शनल होगी या आर स्क्वायर के रिस्पेक्ट से डिक्रीज होगी। तो वैसे तो ये है कि number of field lines representation के लिए है और ये डिपेंड करता है कि आप कितनी ड्रॉ करते हो। एंड लेट से आप ड्रॉ करते हो, आप इनफ समझते हो कि यहाँ पे ElectricFieldLines जो हैं आठ ड्रॉ कर दी जाएँ, लेकिन आपका फ्रेंड जो है वो उसके पास ज़्यादा टाइम है, वो सिक्सटीन ड्रॉ कर लेता है, ठीक है। तो एक फील्ड लाइन एक पिक्चर में आपके पास जो स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी सेम सरकम स्फेयर के लिए, और एक केस के लिए जैसे जो कि आप है वहाँ पे नंबर ऑफ Field Lines कम पास करेंगी जबकि स्फेयर सेम होगा। तो इस केस में एक चीज़ याद रहे तो ये कि नंबर ऑफ फील्ड लाइन जो होती हैं वो तो आप इन्फिनिट ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है, लेकिन आपने उतनी ही ड्रॉ करनी है जितनी आपके लिए कन्वीनियंट है, और जो आप एक कन्वेंशन लेंगे उसके साथ आपने फिक्स रहना है। जैसे कि आपने प्लस क्यू चार्ज के लिए ड्रॉ की हैं एट Field Lines, ठीक है, तो प्लस टू, टू क्यू के लिए यानी कि चार्ज टू डबल कर दें तो आपके पास Field Lines भी डबल होनी चाहिए, फिर आप ड्रॉ करोगे सिक्सटीन, ठीक। तो अगर आपके पास 1.5 क्यू है तो फिर आप ड्रॉ करोगे 12। इस कन्वेंशन के साथ फिक्स रहना है कि आपने एक मरतबा नंबर ऑफ Field Lines की कन्वेंशन बना लेनी है, फिर आपने उसके साथ फिक्स रहना है। तो आपका फ्रेंड क्या करेगा, अगर आपका फ्रेंड एक प्लस क्यू चार्ज के लिए 16 Field Lines ड्रॉ कर रहे हैं तो वो टू क्यू चार्ज के लिए ड्रॉ करेगा thirty two Q, thirty two lines, ठीक। तो जो कन्वेंशन आपने बना ली उतनी Field Lines से आपने फिक्स करना। तो इतनी Field Lines होनी चाहिए कि आपको ओवरऑल एक पैटर्न मिल जाए, ज़्यादा ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं। जैसे कि ये देखें, इस फील्ड लाइन से हमें पैटर्न मिल गया कि ये रेडियली आउटवर्ड है, और इस फील्ड लाइन से हमें नज़र आ रहा है कि ये जहाँ पे सेंटर में इसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है, यहाँ पे दूर होती जा रही है, वगैरह वगैरह। अच्छा, इसी जो फार्मूलेशन को बढ़ाते हुए हम एक और चीज़ डिफाइन करेंगे जो कि Flux है। Flux थ्रू आप सरफेस, ठीक है, ओपन सरफेस है। तो Flux हम डिफाइन करेंगे कि एक अगर आप वेक्टर डिफाइन करते हैं और वेक्टर एरिया डिफाइन करते हैं, वेक्टर एरिया होगा, ये एरिया है और इस एरिया को मैंने एक डायरेक्शन असाइन कर दी है जो इसके साथ फिक्स है, ठीक है। ये एरिया है, सरफेस एरिया, आपको पता है सरफेस एरिया एक स्केलर क्वांटिटी है। और अगर लेकिन आप उसके साथ एक एरो हेड लगा दें, जैसे कि इसके साथ है एरो हेड लगा दें जो डिनोट करेगा इस पॉइंट पे इसकी डायरेक्शन को एरिया की, तो हम इसे कहेंगे वेक्टर एरिया। तो वेक्टर एरिया में से जितनी Field Lines पास करती हैं हम कहेंगे ये है Flux थ्रू that surface, ठीक है। तो ये डॉट प्रोडक्ट है, तो ElectricFieldLines जो in the direction of vector area है वो ही इसे कंसीडर करेगा। तो ऐसे में जो Flux है वो मेजर करता है number of Field Lines passing through surface area S, ठीक। और नंबर ऑफ फील्ड लाइन जो आपके पास Flux है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नज़र आ रहा है आपको नंबर ऑफ Field Lines हैं जो कि इसमें से पास हो रही हैं। और फील्ड डेंसिटी क्या होगी फिर, कि number of lines per unit area, ठीक है, कितने नंबर ऑफ लाइंस इस एरिया में से पास हो रही हैं वो हमारे पास फील्ड डेंसिटी है। इस यूनिट एरिया को जो हम डेफिनेशन में यूज़ करें वो रखा गया है कि वो perpendicular to the field lines हैं, ठीक है, कि आपके पास जो एरिया की जो डायरेक्शन, वेक्टर एरिया की जो डायरेक्शन होगी वही डायरेक्शन हमारे पास ElectricField की होगी, ठीक है। सरफेस एरिया परपेंडिकुलर का यही मतलब है। इससे हमें Flux से एक और चीज़ सजेस्ट होती है, आ, वो है कि किसी भी क्लोज सरफेस से जो Flux है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू है चार्ज के। जैसे कि ये, ये देखिए आपके पास Flux is directly proportional to ElectricField और ElectricField डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू हमारे पास होती है चार्ज के। Thus flux suggest through any closed surface is a measure of total charge inside. तो जितना किसी क्लोज सरफेस में से Flux होगा उतना ही उसमें चार्ज इंक्लोज होगा, ठीक है। तो ये हमारे पास एक इंडिकेशन है। इस इंडिकेशन को लेके हम एक चीज़ डिफाइन करेंगे, रिलेशन डिफाइन करेंगे जो चार्ज टू Flux होगा, ठीक है, उसे हम कहेंगे GaussLaw. तो स्टार्ट करते हैं point charge के लिए। तो point charge मेरे पास ये है कि लेट से मेरे पास एक ये है point charge है, ठीक, और इसे गिर्द मैं ड्रॉ करता हूँ एक स्फेयर और इस पर मैं इंटीग्रेट करता हूँ ElectricField को। ये स्फेयर ड्रॉ किया है हाँ, और इस पे मैं साथ इसको इंटीग्रेट करूँगा ElectricField. Basically ElectricField और इसके पूरे टोटल स्फेयर का जो डॉट प्रोडक्ट है ई डॉट डी ए, उसको मैं ड्रॉ करूँगा, इंटीग्रेट करूँगा। तो वो इंटीग्रेशन कैसे हमारे पास, आ, वो इस तरह से कि one over four pi epsilon naught Q over R square, ये point charge की ElectricField है और डॉट प्रोडक्ट है R square sine theta d theta d phi R के। तो आर यूनिट वेक्टर क्यों लिया हमने? क्योंकि आपके पास ElectricField जो होती है point charge की वो रेडियली आउटवर्ड होती है, वो उसकी डायरेक्शन टोटली रेडियल होती है, जैसे कि हमने ये देखा था, ये ये टोटली रेडियल डायरेक्शन है ElectricField की। तो इस वजह से वो जो एरिया होगा इस केस में सरफेस पे अगर आप इंटीग्रेट करते हो तो वो आएगा R sine theta d theta d phi. इसमें क्योंकि डी आर की वेरिएशन नहीं है तो डी आर हमारे पास नहीं आएगा, सिर्फ दो में वेरिएशन है, एक है थीटा में और दूसरी फाई में। तो ज़ीरो से लेके पाई तक थीटा पे इंटीग्रेशन होगी और ज़ीरो से लेके टू पाई इंटीग्रेशन होगी डी फाई पे। तो डी फाई पे इंटीग्रेट करेंगे आप टू पाई आ जाएगा, और इसी तरह साइन थीटा पे इंटीग्रेशन बहुत सिंपल है। बाकी ये आपके पास इंटीग्रेशन से रिजल्ट जो बाहर आ जाएंगे और इंटीग्रेशन सिर्फ साइन थीटा डी थीटा पे रह जाएगी, तो रिजल्ट आपके पास आ जाए क्यू ओवर एप्सिलॉन not. तो हमें ये रिजल्ट ये बता रहा है flux through any surface enclosing the charge Q is Q over epsilon naught. Flux through any close surface, flux through any surface enclosing the charge Q is Q over epsilon naught, ठीक है। तो अगर आपके पास ये प्लस चार्ज है Q और इस चार्ज और इसके गिर्द आप कोई भी सरफेस ड्रॉ करते हो तो उस सरफेस में से जो Flux होगा वो होगा Q over epsilon not, ठीक है। एक और चीज़ जो यहाँ पे हुई है वो ये, notice that the radius of sphere is cancel out. तो आपके पास जो रेडियस था वो स्फेयर का, जो आप देखें यहाँ पे कोई आर डिपेंडेंस नहीं है, यहाँ पे देखें आर स्क्वायर आर स्क्वायर से कैंसिल आउट हो गया, कोई आर डिपेंडेंस नहीं है। तो आप लेट से यहाँ पे प्लस चार्ज है और इसे गिर्द आप ये ड्रॉ करो, आप ये ड्रॉ करो, आप ये, तो हर सरफेस में से ये वाला स्मॉल सरफेस हो या स्फेयर हो, ये ये आपके पास दरमियाने स्फेयर हो या इससे बड़ा हो, तो हर स्फेयर में से जो Flux है वो बिल्कुल सेम है, Flux बिल्कुल सेम। उसकी वजह क्या है कि आपके पास देखिए यहाँ पे रेडियस आपके पास जो है वो है स्मॉल, यहाँ से आएगा, ElectricField से रेडियस आएगा, और वही जो इसका रेडियस है वो कैंसिल आउट होएगा एरिया से, तो इस वजह डिपेंडेंस नहीं। इस वजह से यहाँ पे भी ये रेडियस बड़ा हो रहा है, लेकिन ElectricField में भी उतने हिसाब से ElectricField भी घट रही है। क्योंकि दो चीज़ें हैं, एक ये कि आपके पास एरिया बढ़ता जा रहा है और उसी प्रोपोर्शन से ElectricField की स्ट्रेंथ डिक्रीज़ होती जा रही है। एरिया बढ़ता जा रहा है, ElectricField की स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाती है और इक्वल प्रोपोर्शन से। तो इस वजह से आप देख रहे हैं कि आप सरफेस बड़ा लें छोटा लें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और हत्ता कि अगर आपके पास जो स्फेयर नहीं भी है, कोई किसी भी शेप का आप ले लें, ये है, और किसी भी शेप का आप ये स्फेयर ले लें, इन क्लोज होना चाहिए, ठीक है, एक पहली चीज़ GaussLaw अप्लाई करने के लिए। तो GaussLaw यहाँ पे भी वर्क करेगा और Flux इसमें से क्यू और एप्सिलॉन not आएगा। लेकिन मसला ये हुआ कि हर पॉइंट पे ElectricField डिफरेंट होगी और आपको ये इंटीग्रल कैलकुलेट करना आसान नहीं रहेगा आपके लिए, ठीक है, ये इंटीग्रल कैलकुलेट करना आपके लिए आसान नहीं रहेगा। हाँ, लेकिन ये GaussLaw वैलिड ज़रूर रहेगा यहाँ पे, और Flux इसमें से क्यू और एप्सिलॉन not ही आएगा। अच्छा, एक और चीज़ आपके पास जैसे ये चार्जेस हैं, तो टोटल जो Flux होगा लेट से यहाँ पे ये क्यू है और टू क्यू है हमारे पास, तो जो टोटल इनक्लोज चार्ज है वो है थ्री क्यू, तो इसमें से Flux होगा three Q over epsilon naught, ठीक है। किसी भी पॉइंट पे जो ElectricField होगी वो दोनों का वेक्टर सम होगी, तो वो वेक्टर सम आपको यहाँ पे इंटीग्रल कैलकुलेट करने में देगा। लेकिन राइट हैंड साइड हमारे पास जो टोटल चार्ज इसमें है two Q, two Q plus Q, वो थ्री क्यू ओवर एप्सिलॉन not बनेगा। और अगर आपके पास जो ElectricField वो चार्ज है वो बाहर रखा हुआ है, ठीक है, चार्ज बाहर रखा हुआ है, तो फिर इसमें से Flux ज़ीरो होगा। वो कैसे ज़ीरो होगा? Left hand right hand side तो आपको समझ आ रही है कि इस सरफेस के स्फेयर के अंदर जो है वो चार्ज नहीं है, तो ये चार्ज ज़ीरो होगा, ये तो ज़ीरो हो जाएगी। लेकिन लेफ्ट हैंड साइड कैसे ज़ीरो होगी? वो इस तरह से जितनी ElectricField यहाँ पे Flux जैसे ही जितना इसमें एंटर हो रहा है उतना ही Flux यहाँ से लीव कर रहा होगा, ठीक है। जैसे कि ये आपके पास है और यहाँ आपने चार्ज रख दिया है, तो ये यूँ ElectricFieldLines बनेगी, यूँ यूँ यूँ, तो जितना Flux एंटर हो रहा है उतना Flux लीव कर रहा है, तो टोटल जो Flux होगा आउट माइनस इन, वो आउट माइनस इन वो आपको ज़ीरो देगा, ठीक है। तो मैटर करता है कि जो आपने स्फेयर लिया है वो चार्ज उसके अंदर कितना है, बाहर मैटर नहीं करता। अब आ जाएं GaussLaw के आपके पास नंबर ऑफ चार्जेस के लिए कैसे अप्लाई होगा। याद रहे कि अभी तक हमने point charge की बात की है, इसको आगे जाके जनरल चार्ज ElectricField के लिए भी कैलकुलेट कर लेंगे हम। तो नंबर ऑफ चार्जेस हैं तो हर पॉइंट पे जैसे मैंने आपको शो किया कि यहाँ पे नंबर ऑफ चार्जेस हैं जैसे दो हैं, तो एक पॉइंट पे आपके पास जो ElectricField होगी वो वेक्टर सम होगी। ये देखें ये वेक्टर सम है, तो फिर आप जो Flux होगा through surface that enclose them all वो होगा कुछ इस तरह से।
तो ये मेरे ई डॉट डी ए एक पर्टिकुलर चार्ज की ElectricField है, ठीक है, उसके ऊपर आप अप्लाई करोगे और वो Flux उसमें से कितना आएगा, उस चा-, वो charge divide by epsilon naught, फिर प्लस नेक्स्ट चार्ज की ElectricField, उस ElectricField की वजह से Flux क्या होगा, Q, uh, two divide by epsilon naught, फिर Q three over epsilon naught, Q four over epsilon naught, ये सब सम है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा, कोई भी क्लोज सरफेस है, आपने देखना है कि उसमें टोटल चार्ज कितना है, टोटल चार्ज उसमें कितना इनक्लोज है, वो इक्वल टू होगा उस, अ, सरफेस के Flux के इक्वल थ्रू that surface, ठीक। अगर मैं एक और एग्जांपल दूँ, प्लस क्यू और माइनस टू क्यू है, ठीक है, और ये प्लस थ्री क्यू है, तो आप स्फीयर लेते हो ये, इसमें से आप देखते हो कि Flux क्या है, तो इसमें से Flux कितना होगा, वो होगा minus Q over epsilon naught, ठीक है, plus Q minus two Q is equal to minus Q. इस ये नहीं है आपके स्फीयर के अंदर, ठीक है, ये प्रॉब्लम आपके स्फीयर के अंदर नहीं है, इस वजह से ये कंट्रीब्यूट नहीं करेगा Flux के अंदर। अच्छा, ये जो सारी आप देख रहे हैं, ये आसानी हमें कैसे नज़र आई है कि किस तरह से आप डायरेक्टली रिलेट कर सकते हो charge enclose by the sphere is equal to या charge enclose by that surface is directly proportional to the flux through that surface. वो उसकी वजह ये है कि हमारे पास जो ये टर्म है वन ओवर आर स्क्वायर, ठीक है, वन ओवर आर स्क्वायर जहाँ जहाँ पे आपके पास अपेयर होगी फील्ड में, तो आप उस वहाँ वहाँ पे GaussLaw अप्लाई कर सकते हो। तो अभी जो मेरे दिमाग में आ रही है इस तरह की फील्ड, वो है ग्रेविटेशन फील्ड, ठीक है। ग्रेविटेशन फील्ड भी आपके पास बिल्कुल वन ओवर आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है, inversely proportional to R square. तो वहाँ पे भी GaussLaw आप अप्लाई कर सकते हो ग्रेविटेशन पे। यहाँ पे आपके पास चार्जेस हैं, प्लस चार्ज है, माइनस चार्ज है, वहाँ पे आपके पास इसके कॉरस्पॉन्डिंगली मैसेज होंगे, ठीक है। जिस तरह आप देख सकते हो कि प्लस चार्ज के लिए Flux थ्रू सरफेस क्या है, वो है क्यू ओवर एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। इसी तरह आपके पास मैस होगा और मैस में से आप देख सकते हो कि यहाँ पे आ, इसमें से Flux क्या है, ठीक है, GaussLaw एग्जैक्टली वहाँ पे अपेयर होगा। और ऑफ कोर्स वहाँ पे मैसेज के केस में ग्रेविटेशन Flux होगा, ठीक। तो DivergenceOfElectricField वही टॉपिक हमारा चल रहा है और अब हम देख रहे हैं कि इंटीग्रल हमने फॉर्म देख ली है GaussLaw की, अब Differential फॉर्म क्या होगी। तो charge in terms of density हमारे पास होता है कि ये है सिर्फ वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी और ये वॉल्यूम एलिमेंट है। तो किसी भी वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन में अगर आपने चार्ज देखना हो तो वहाँ पे आपके पास रो होना चाहिए, इस रो को इस पूरे वॉल्यूम पे इंटीग्रेट कर दोगे तो आपके पास टोटल चार्ज आ जाएगा जो इस वॉल्यूम में क्लोज है, ठीक है। तो ये डेफिनेशन यूज़ करते हुए हम ये कर सकते हैं कि GaussLaw में आ, Divergence थ्योरम साथ रखते हुए ये E dot D A close surface integral है, तो ये ई डॉट डी ए जो हमारे पास Divergence थ्योरम ये बताता है कि आप इसे वॉल्यूम इंटीग्रल में कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन वॉल्यूम इंटीग्रल में ई डॉट डी ए नहीं आएगा, बल्कि ये जो है ElectricField वो उसकी बन जाएगी Divergence. तो divergence of electric field integrated over volume, ये था electric field integrated over area. तो ई डेल डॉट ई जो हम प्रीवियस देख चुके हैं, uh, इसकी जो राइट हैंड साइड है इस इक्वेशन की, वो GaussLaw के मुताबिक थी ये चार्ज इनक्लोज्ड, ठीक है, charge enclose over epsilon naught. तो चार्ज इनक्लोज की जगह पे मैंने ये डेफिनेशन यूज़ की, तो चार्ज इनक्लोज की जगह पे आ जाएगी integration of rho over a volume, ठीक है, ओवर अ वॉल्यूम हमारे पास ये आ गया। तो ये किसी भी वॉल्यूम के लिए, आर्बिट्री वॉल्यूम के लिए होल्ड करता है, तो इंटीग्रेशन जो है आप ड्रॉप कर दोगे तो आपके पास बाकी जो रह जाएगा expression divergence of electric field is equal to rho over epsilon naught, ठीक है। तो ये हमारे पास Differential फॉर्म आ गई है GaussLaw की। तो लेकिन हमारे पास जो इंटीग्रल फॉर्म है वो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रॉब्लम सॉल्विंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। उसमें point charge, लाइन चार्ज और सरफेस, इस तरह की इलेक्ट्रिक, इस तरह की डिस्ट्रीब्यूशन की ElectricField कैलकुलेट करना ज़्यादा आसान है बनिस्बत ये Differential फॉर्म की, ठीक है। तो आप आगे देखोगे कि हम ज़्यादातर जो है इंटीग्रल फॉर्म ही यूज़ कर रहे होंगे। तो प्रॉब्लम नंबर है 2.9। प्रॉब्लम नंबर 2.9 में हमारे पास ElectricField गिवन है वो के के कांस्टेंट है, आर क्यूब, और ElectricField की जो डायरेक्शन है वो है रेडियल है। तो हमसे ये पूछा गया कि रो आप कैलकुलेट करें और टोटल ElectricField कैलकुलेट करें, ठीक है। रो कैलकुलेट करें चार्ज डेंसिटी और फिर आप टोटल ElectricField. तो मैं Differential फॉर्म की हेल्प से मैं रो तो कैलकुलेट कर सकता हूँ, तो एप्सिलॉन not उस तरफ से जाएगा, इसकी मैं ले लेता हूँ Divergence, और Divergence को जो कोऑर्डिनेट मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है स्फेरिकल, ठीक। तो स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में हमारे पास जो सिर्फ डेरिवेटिव रहेगा वो रेडियल आर के रिस्पेक्ट से रहेगा। तो Divergence में डेफिनेशन के मुताबिक यहाँ आपके आपके पास वो ElectricField आएगी और साथ आर स्क्वायर आएगा, ठीक है, फार्मूला में इंक्लूड है, और साथ वन ओवर आर स्क्वायर से डिवाइड भी करना होता है आपने। नेक्स्ट स्टेप है इंटीग्रेशन आप कर लेंगे यहाँ पे आर फाइव की, सॉरी यहाँ पे Differential आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। आर पावर फाइव की Differential होगा आर पावर फोर इंटू फाइव, तो मैंने ये लिख दिया, और यहाँ पे आर स्क्वायर आर फोर से एक कैंसिल आउट हो जाएगा और मेरे पास यहाँ पे आ गई रो, ठीक है। तो Differential फॉर्म आपको हेल्प आउट करेगी चार्ज डेंसिटी कैलकुलेट करने में, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी कैलकुलेट करने में। तो के फाइव के एप्सिलॉन नॉट आर स्क्वायर।
सेकंड पार्ट है हमारे पास कि टोटल चार्ज इनक्लोज क्या है स्फीयर के अंदर। तो मैं क्या करूँगा, इसी को इसको इंटीग्रेट कर दूंगा ओवर द वॉल्यूम। तो जो हम कोऑर्डिनेट्स ले रहे हैं वो कोऑर्डिनेट्स हैं ऑफ कोर्स स्फेरिकल। तो स्फेरिकल वॉल्यूम एलिमेंट्स मैं यहाँ यूज़ करूँगा। स्फेरिकल वॉल्यूम एलिमेंट्स होता है हमारे पास R square sine theta d theta d phi d r, ठीक। तो ये मैंने फाइव के एप्सिलॉन नॉट आर स्क्वायर साथ रखा, r square r square r power four हो जाएगा और आप इसको इंटीग्रेट करेंगे तो sine theta d theta d phi की जो इंटीग्रेशन होती है वो होती है फोर पाई, ठीक। तो ये मेरी प्रॉब्लम सॉल्व। तो GaussLaw की हेल्प से, Differential फॉर्म की हेल्प से मैंने पहले चार्ज डेंसिटी कैलकुलेट की, फिर चार्ज इनक्लोज किया। तो DivergenceOfElectricField मैंने आपको बताया था कि DivergenceOfElectricField हम एक दूसरे तरीके से भी कैलकुलेट करेंगे और वो point charge या कोई भी डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है बल्कि एक जनरल डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो जनरल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए मैं अब कैलकुलेट करने लगा हूँ Divergence। तो ग्रिफिथ में जो कैलीग्राफिक are लिया हुआ है, आर माइनस आर प्राइम का ये जो दो डिफरेंस है उधर वो यूज़ कर रहा है कैलीग्राफिक are. तो यहाँ पे मेरे लिए ड्रॉ करना इसको आर को थोड़ा मुश्किल था, इस वजह से मैं आर डी यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो आर डी यहाँ पे जो यूज़ हो रहा है ये है कैलीग्राफिक are of Griffith. तो ये difference between source minus sorry field point minus source, ठीक है, फील्ड पॉइंट माइनस सोर्स। तो मैंने पूरा इंटीग्रेट करना है। अगर मैं इसकी पिक्चर ड्रॉ करूँ तो ये यूँ बनेगी और आपके पास लेट से ओरिजिन बाहर है तो ये मेरे पास होगा आर, जहाँ पे ElectricField मैंने देखनी है, कैलकुलेट करनी है पॉइंट पी, और ये मेरे पास होगा आर प्राइम सोर्स पॉइंट, ठीक। और ये है rho, rho as a function of r prime. एक और चीज़ जो चैप्टर नंबर वन से हम देख चुके हैं वो एक यूज़फुल रिजल्ट है, और वो ये है कि अगर आप Divergence लेते हो इसकी r over r d square की, ठीक है, Divergence ले तो वो होती है four pi dot delta, four pi dot delta. तो इसको मैं यूज़ करूँगा। तो मैं इस पूरे एक्सप्रेशन की Divergence लेता हूँ। तो Divergence है जो ये आपके पास Differential है वो विद रिस्पेक्ट टू आर है, ठीक, विद रिस्पेक्ट टू आर है, तो डायरेक्टली हिट करेगा इसको, आर प्राइम वाले फंक्शन को हिट नहीं करेगा, ठीक है। ये जो हमारे पास Differential है वो as a function of r है, तो सिर्फ इसको हिट करेगा क्योंकि इसमें आर मौजूद है। तो सीधा इसी जगह पे मैं पुट कर दूंगा ये आर डी, आर डी की definition r minus r prime, तो four pi dot delta r minus r prime, और डॉट डेल्टा का आपको पता है कि वो जो उसके साथ फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहा होता है इंटीग्रल में पूरे थ्रू आउट वॉल्यूम में, वो सिर्फ उसको पिक कर लेगा। वो है आर, आपने पिक करना होता है इसको आर माइनस आर प्राइम, जो ये आर्गूमेंट है, इक्वल टू करना है ज़ीरो।
ठीक है। तो ये ज़ीरो करने के बाद जो आपके पास आर की वैल्यू आएगी वो आपने बस पिक कर लेना है यहाँ से, ठीक। तो फोर पाई फोर पाई से कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से आप पिक कर लोगे रो आर प्राइम और एप्सिलॉन नॉट। तो ये मेरे पास आ गई क्या कहते हैं differential form of Gauss's law, ठीक है। तो DivergenceOfElectricField calculate कर ली। इधर से दोबारा आप मूव हो सकते हैं इंटीग्रल फॉर्म में, तो आप इसका एक्सप्रेशन का इंटीग्रल कैलकुलेट कर लें। इंटीग्रल यहाँ पे लिया मैंने और यहाँ पे Divergence थ्योरम के मुताबिक वॉल्यूम इंटीग्रल कन्वर्ट हो जाएगा सरफेस इंटीग्रल में। और ये कन्वेंशन के लिए, क्लैरिटी के लिए मैं एक चीज़ का बता दूं कि जब आप वॉल्यूम ले रहे होते हो ये, ठीक है, जहाँ पे आप ElectricField की Divergence कैलकुलेट कर रहे होते हो, तो Divergence थ्योरम के मुताबिक इसी वॉल्यूम का जो आउटर सरफेस है ये, उस पर ये इंटीग्रल है, ठीक है, उसी वॉल्यूम का। तो राइट हैंड साइड पे भी आपके पास इंटीग्रल आएगा, वॉल्यूम इंटीग्रल आएगा, और वॉल्यूम इंटीग्रल आपके पास रो पे अगर आप वॉल्यूम इंटीग्रल कैलकुलेट करो तो आपके पास आएगा total charge enclose by that volume. तो ये मेरे पास आ गई GaussLaw की इंटीग्रल फॉर्म। अच्छा, एप्लीकेशन है GaussLaw की। और अच्छा, GaussLaw में अब कोई नई चीज़ नहीं बता रहा मैं आपको, वही ElectricField कैलकुलेट करने में हेल्प आउट कर रहा है जो कूलम्ब लॉ कर रहा था। यहाँ पे हमें फ़ायदा ये होगा कि हमारे पास अगर प्रॉब्लम में सिमेट्री एग्जिस्ट करती है तो ElectricField कैलकुलेट करना बहुत आसान हो जाएगा। और सिमेट्री की बेसिकली तीन पर टाइप्स हैं। पहली है हमारे पास रेडियल सिमेट्री, ठीक है। और रेडियल सिमेट्री आपने कैसे आइडेंटिफाई करनी है, वो होगा कि अगर ElectricFieldLines एक पॉइंट से अवे मूव हो रही हैं, अगर ElectricFieldLines एक पॉइंट से अवे मूव हो रही हैं तो ये हमारे पास होगी रेडियल सिमेट्री। अगर मैं आपको शो करूं तो ये है, ये देखें, ये पॉइंट है, ये पॉइंट से हमें अवे मूव कर रही हैं, ठीक है। तो ऐसे केसेस में आपको जो कन्वीनियंट है गॉसियन सरफेस लेने के लिए, गॉसियन सरफेस है, अगर आप सही चूज़ कर लें तो आपके लिए कैलकुलेशन आसान हो जाएंगी, और अगर आप गॉसियन सरफेस गलत चूज़ कर लेते हैं तो आपके पास कैलकुलेशन उतनी ही मुश्किल हो जाएगी, GaussLaw आपके गले पड़ जाएगा। तो अगर आपके पास ElectricFieldLines एक पॉइंट से अवे मूव कर रही हैं तो हमारे पास आपको समझ लें कि ये रेडियल सिमेट्री है। आपके पास कन्वीनियंट जो वो है गॉसियन सरफेस वो स्फेयर है, आप वो यूज़ वो यूज़ करें। अच्छा, अगर ElectricFieldLines मूव कर रही हैं फ्रॉम अवे मूव कर रही हैं फ्रॉम अ लाइन, ठीक है, ये लाइन है और इस लाइन से अवे मूव कर रही हैं, जैसे ये, ये अवे मूव कर रही है एक लाइन से, ठीक है। ये थ्री डायमेंशन में अभी है, मैं यहाँ पे टू डायमेंशन में वैसे ड्रॉ नहीं कर सकता। तो ElectricFieldLines अगर एक लाइन से अवे मूव करें तो ये CylindricalSymmetry है। इस केस में आपने गॉसियन सरफेस जो लेना है वो सिलेंड्रिकल लेना है, वो आपको हेल्प आउट करेगा इंटीग्रेशन को कैलकुलेट करने में। और अगर आपके पास एक प्लेन से, एक प्लेन से ElectricFieldLines अवे मूव करें तो ये PlannerSymmetry है, तो बेहतर है कि आप यहाँ पे वो लें, पी बॉक्स लें, टैबलेट नुमा वो लें, सफेर लें। लेना आपने क्लोज सरफेस स्फेयर ही है, टैबलेट नुमा ले लें, और बाज़ औक़ात हमारे पास सिलेंड्रिकल भी इस केस में चल जाता है। तो ये रही मेरे पास SphericalSymmetry, ElectricFieldLines when radially outward from a point, cylindrical symmetry electric when ElectricFieldLines radially outward from a line, and planar symmetry when ElectricFieldLines radially outward from a plane. तो वन बाय वन हम इनको देख लेते हैं। पहली SphericalSymmetry है। तो SphericalSymmetry में हमारे पास है प्रॉब्लम ये है, uniformly charged solid sphere of radius R and total charge Q. हमारे पास एक सॉलिड स्फेयर है और वो यूनिफॉर्मली चार्जेड है, ठीक है, यूनिफॉर्मली चार्जेड स्फेयर है, सॉलिड स्फेयर, उसका रेडियस कैपिटल आर है और टोटल चार्ज उनमें इसकी इंक्लूज है वो है क्यू। तो इसकी आपके पास ये है कुछ डायग्राम, ये है हमारे पास स्फेयर जिसमें चार्ज इनक्लोज है क्यू और इसका रेडियस है कैपिटल आर। तो मैं पहले आउटवर्ड कैलकुलेट करता हूँ, तो ये स्फेयर के बाहर हमारे पास देखें क्या हमें इस पॉइंट पे ElectricField मिलेगी। तो इसमें हमारे पास ये होता है कि लेट से आपके पास ये है, ये था स्फेयर, ठीक है, जिसकी वजह से आपने ElectricField कैलकुलेट करनी है। तो आपको चाहिए लेट से इस पॉइंट पे ElectricField, इस पॉइंट पे आपको चाहिए ElectricField कैलकुलेट करनी है। तो आप ये करोगे कि स्फेयर ड्रॉ करोगे और उसका जो पॉइंट होगा वो, वो जो पॉइंट होगा जहाँ पे आपने ElectricField फाइंड करनी है वो इस स्फेयर का हिस्सा होगा। ये हमारा गॉसियन स्फेयर है, ठीक है, ये गॉसियन स्फेयर है, तो स्फेयर का हिस्सा होगा। तो अब आप अप्लाई करें GaussLaw. तो GaussLaw हमें बताता है flux through a close surface is equal to charge enclose by that surface over epsilon naught. तो इसमें हमारे पास दो टास्क होंगे। एक ये है कि आपने डॉट प्रोडक्ट कैलकुलेट करना है जो ElectricField और वेक्टर एरिया के दरमियान में है, ये स्मॉल पैच के दरमियान में, और दूसरा हमारे पास है कि हमने इंटीग्रेशन करनी है, इंटीग्रल कैलकुलेट करना है। तो स्फेरिकल जो सिमेट्री यूज़ करते हुए जो हमने गॉसियन सरफेस ड्रॉ किया है स्फेयर वाला, उससे हमें एक हेल्प आउट होगी, वो ये है कि देखें हमारे पास ElectricField की जो डायरेक्शन है वो ये है, ठीक है। आप यहाँ पे ड्रॉ करेंगे ElectricField की डायरेक्शन आपको यहाँ से यूँ मिलेगी, यूँ रेडियली आउटवर्ड होगी, सेंटर में तो नहीं होगी, लेकिन आप अगर आप यहाँ से यहाँ से भी स्टार्ट कर लें तो आपको यहाँ से ऐसे मिलेगी, बिल्कुल ऐसे जैसे ElectricField इसके सेंटर से इमर्ज हो रही है, ठीक।
और अगर आप वेक्टर एरिया ड्रॉ करते हैं तो वेक्टर एरिया भी ये पैच लेंगे यहाँ से जहाँ से ElectricField पास हो रही है उसकी डायरेक्शन और ElectricField की डायरेक्शन बिल्कुल सेम है हर पॉइंट पे। यहाँ पे भी देखें, यहाँ पे ElectricField की डायरेक्शन और डी ए के दरमियान में देखने के लिए आप देखेंगे कि डी ए जो रेड में मैंने वेक्टर दिखाया हुआ है और ElectricField की डायरेक्शन हर पॉइंट पे सेम है। तो ई और डी ए दोनों पैरेलल हैं और इनके दरमियान में डॉट प्रोडक्ट है वो E dot D A cos, E dot D A is equal to E D A cos zero होगा, ठीक। एक ये हमें फ़ायदा हुआ सही गॉसियन सरफेस सेलेक्ट करने से। दूसरा फ़ायदा हमें ये हुआ है कि इन हर पॉइंट का, इस हर पॉइंट के जो सरफेस पे जो हर पॉइंट है उसका सेंटर से डिफरेंस सेम है। इधर से भी आर है, ये आर है, इधर से भी ये आर है, ठीक है। हर पॉइंट पे जो डिफरेंट डिस्टेंस है आर है। तो इस पूरे गॉसियन सरफेस पे जो ElectricField की मैग्नीट्यूड है वो सेम है, ठीक है। यहाँ से डॉट प्रोडक्ट लेना आसान हो गया। फिर हमने देखा कि पूरे गॉसियन सरफेस पे ElectricField की मैग्नीट्यूड वो कांस्टेंट है, तो ई इंटीग्रल से बाहर आ गया। तो इस पूरे सरफेस के एरिया को जब आप इंटीग्रेट करेंगे तो वो पूरा सरफेस का एरिया ही आएगा, वो है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक। तो ये टोटल Flux हो गया एक साइड से, और ये is equal to होता है GaussLaw के मुताबिक क्यू ओवर एप्सिलॉन not. तो इस पूरे सरफेस ने इनक्लोज किया हुआ है इस पूरे कैपिटल आर सरफेस को, स्फीयर को, तो उसका टोटल चार्ज है क्यू, तो क्यू ओवर एप्सिलॉन not आएगा हमारे पास। इसको आप थोड़ा सा रीअरेंज कर लें, रीअरेंज करने के बाद आप देखोगे electric field is equal to one over four pi epsilon naught Q over R square है। तो ये हमें पास सही GaussLaw, सही गॉसियन सरफेस चूज करने, करने का हमें फ़ायदा ये हुआ कि हमारे पास इंटीग्रल बहुत ही सिंपल और आसान हो गया। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे बॉक्स ले लेते हैं, ठीक है, तो फिर ये आपके पास GaussLaw की इंटीग्रेशन करना बहुत मुश्किल हो जाता। जैसे कि आप देखते हैं कि यहाँ पे जो ElectricField की डायरेक्शन ये है, वेक्टर एरिया की डायरेक्शन ये है, लेकिन यहाँ पे जैसे आप देखते हो इधर तो पैरेलल है ElectricField और वेक्टर एरिया, लेकिन यहाँ पे ElectricField की डायरेक्शन ये होती और वेक्टर एरिया हमारे पास उसकी डायरेक्शन ये होती, तो आपको यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट अलहदा से एंगल का ख्याल रखना पड़ जाता आपको। लेकिन यहाँ पे पैरेलल होते दोनों, लेकिन यहाँ पे पैरेलल नहीं होते, ठीक है, क्योंकि वेक्टर एरिया देखें ये है। एक ये प्रॉब्लम, और दूसरा प्रॉब्लम इन वेक्टर ये सरफेस का जो डी वो ElectricField है, सरफेस पे जो ElectricField है हर पॉइंट पे डिफरेंट है, इस पॉइंट पे डिफरेंट है, इस पॉइंट पे डिफरेंट है, क्योंकि सेंटर से डिस्टेंस डिफरेंट है, वो ElectricField डिस्टेंस पे डिपेंडेंट है। तो आपको हर पॉइंट पे ElectricField डॉट पॉइंट भी अलग से वैल्यूएट करना पड़ता, हर पॉइंट की ElectricField अलग होती, आप ElectricField को इंटीग्रेशन से बाहर नहीं निकाल पाते, तो ये टोटली मैस हो जाता, ठीक है। तो सही गॉसियन सरफेस चूज़ करना ही आपको GaussLaw से फ़ायदा मंद, फ़ायदा उठ-, फ़ायदा उठा सकोगे आप, अदरवाइज नहीं। अच्छा, इधर से एक और आपको चीज़ नज़र आ रही है कि ये point charge की ElectricField है, ठीक है।
तो अगर आपके पास स्फेरिकल सिमेट्रिक चार्ज है और उसके ऊपर चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है तो बाहर से आपको बिल्कुल ऐसे ही लगेगी उसकी ElectricField जैसे कि सारा का सारा चार्ज उसके सेंटर में कंसंट्रेटेड है, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ से एरो ड्रॉ करता हूँ ये, तो और इसके सेंटर में अगर चार्ज है वो है क्यू पड़ा हुआ है, ठीक है, और ये डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक आर है, तो इसकी भी अगर मैं वेक्टर फील्ड ElectricField लिखूँ तो वो ये आएगी one over four pi epsilon naught Q over R square आएगी, ठीक है, बिल्कुल ये। तो बाहर से अगर आप एक स्फेरिकल सिमेट्रिक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है तो आप उसके बाहर से ElectricField कैलकुलेट करें और बिल्कुल ऐसे बिहेव करेगी जैसे कि सारा का सारा का चार्ज, सारा चार्ज उसके सेंटर पे कंसंट्रेटेड है। एक हमें चीज़ यहाँ से पता चली। दूसरी है CylindericalSymmetry. तो CylindericalSymmetry में हमारे पास एग्जांपल में ये दिया गिवन है, a long cylinder carries rho is equal to K S, S हमारे पास कोऑर्डिनेट है सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम में, के कांस्टेंट है, और पूछा ये गया है find electric field inside the cylinder, ठीक है, इनसाइड द सिलेंडर में फाइंड आउट करनी है। रो हमारे पास एस डिपेंडेंट है, अगेन हम यूज़ करेंगे GaussLaw, और ये मेरे पास पिक्चर है और मैंने इनसाइड फाइंड करनी है। ये मेरे पास जो है सिलेंडर जिसमें ये यूनिफॉर्म इस तरह से चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, यूनिफॉर्म नहीं है, रे इसकी रेडियल डायरेक्शन है, रेडियल डायरेक्शन पे डिपेंड है, जैसे कि आउटर सरफेस पे ज़्यादा डेंसिटी होगी, इनर पे कम होगी। तो मैं एक गॉसियन सरफेस, चूँकि ये जो ElectricFieldLines हैं अवे मूव हो रही हैं फ्रॉम लाइन, ठीक है, एक लाइन से अवे मूव हो रही हैं, तो मैं चूज़ करूँगा सिलेंड्रिकल सरफेस। तो मैंने ये सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस लिया ये, ठीक है, ये अंदर इसके लिए। उसकी जो आपके पास है आ, एक सेंट्रल एक्सिस से, जो कि दोनों का कॉमन है, इसका भी इसका भी, सेंट्रल एक्सिस से डिस्टेंस एस है, लेंथ इसकी आप समझ लें कि वो एल है। तो इसमें अंदर हमें राइट हैंड साइड एवेल्युएट करनी है, पहले वो कर लेते हैं कि इस सरफेस के अंदर जो गॉसियन सरफेस है चार्ज कितना इंक्लोज है। याद रहे कि आपने सरफेस गॉसियन सरफेस के अंदर देखना चार्ज कितना है। तो मैं क्या करूँगा, इस सरफेस के अंदर जितना भी वॉल्यूम आ रहा है उसकी अंदर जो रो है उसको इंटीग्रेट कर दूंगा, ठीक है। तो मेरे पास रहा कि एस प्राइम इंटीग्रेटिव वेरिएबल है, इस वजह से मैं एस प्राइम ले रहा हूँ। एस प्राइम सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट में जो डी टाउ है वॉल्यूम एलिमेंट होता है वो S D S D phi D Z होता है, ठीक है। तो वहाँ से S prime D S D phi D Z आ गया। अब मैं इसको इंटीग्रेट करूँगा, इंटीग्रेशन सिर्फ हमारे पास है डी फाइव पे आप इंटीग्रेट करेंगे टू पाई आ जाएगा।
तो डी जी पे भी आप इंटीग्रेट करेंगे वो पूरी लेंथ आ जाएगी, ये लेंथ है, ठीक है। और हाँ, इंटी सिर्फ जो रो डिपेंडेंट है वो एस पे है, ठीक है। तो एस पे इंटीग्रेशन होगी हमारे पास जीरो से लेके एस तक, ये एस तक, ठीक है। तो इंटीग्रेशन एस स्क्वायर की होगी हमारे पास एस क्यूब ओवर थ्री, तो ये एस क्यूब ओवर थ्री आ गया। तो ये मेरे पास चार्ज इनक्लोज आ गया जो इस स्फेयर के गॉसियन स्फेयर के अंदर है। ये टिपिकल मिस्टेक है जो स्टूडेंट्स करते हैं, वो नहीं देखते कि असल में आपने स्फेयर के पूरे स्फेयर का चार्ज नहीं लेना, बल्कि आपने देखना है कि गॉसियन स्फेयर आपका क्या है। गॉसियन स्फेयर आपका जितना है उसके अंदर इनक्लोज चार्ज इनक्लोज होगा, वही आपने कैलकुलेट करना है। तो GaussLaw में चार्ज इनक्लोज है। अब रही right hand side, right hand side में भी बिल्कुल वही है कि आप किसी भी पॉइंट पे ElectricField देख लें, जैसे कि ये पैच है, इस पैच पे देख लें ElectricField, ये आउटवर्ड है और ElectricField भी आउटवर्ड है। ये डी ए वेक्टर एरिया आप यहाँ पे देखेंगे, ये भी आउटवर्ड है, ElectricField भी आउटवर्ड है। तो हर पॉइंट पे आप देखोगे, यहाँ पे भी ये देखें डी ए आउटवर्ड है, ElectricField की डायरेक्शन भी ये है। लेकिन ये साइड अगर आप देखें, सॉरी ये आपको यहाँ पे इंटीग्रेट करना है, गॉसियन स्फीयर ये है, ये भी गॉसियन स्फीयर यहाँ पे इलेक्ट, ये एरिया, ये एरिया, तो इस एरिया, इस इस जगह पे जो ElectricField की डायरेक्शन है वो इस तरफ है और वेक्टर एरिया आपके पास ये डायरेक्शन है, ये वेक्टर एरिया और ये ElectricField है, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, डॉट प्रोडक्ट जीरो। यहाँ पे भी देखें ElectricField अपवर्ड या डाउनवर्ड है और जो वेक्टर एरिया की डायरेक्शन है वो डी है, ये डायरेक्शन है, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। तो यहाँ इन दोनों कैप से आपको कोई कंट्रीब्यूशन नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट जीरो है। लेकिन जहाँ से आपको कंट्रीब्यूशन मिलेगी वो है सफेद, ये सरफेस, ये सरफेस है, ये सरफेस है। इन स, इस सरफेस पे जो सिलेंड्रिकल राउंड सरफेस है, हाँ, कर्व सरफेस है, उन पॉइंट्स पे डी ए की डायरेक्शन और ElectricField की डायरेक्शन बिल्कुल सेम है। और चूँकि सेंटर से हर पॉइंट का डिस्टेंस सेम है तो हर पॉइंट पे ElectricField की मैग्नीट्यूड भी सेम है, इस वजह से इंटीग्रेशन से बाहर आ गया ये। तो डी ए यानी कि पूरे सिलेंडर पे जब आप इंटीग्रेट करोगे इसे, पूरे सिलेंडर का एरिया आपके पास आएगा। तो पूरे सिलेंडर का आपके पास एरिया होता है टू पाई एस एल, ठीक है, टू पाई एस सरकमफ्रेंस, उसको लेंथ से मल्टीप्लाई कर दो, ये लेंथ है, तो आपके पास पूरे सिलेंडर का एरिया गया विदाउट कैप्स, ठीक है। कैप से मैंने बताया कि आपके पास Flux जीरो है। तो इन दोनों को इक्वेट कर दो इस GaussLaw के मुताबिक, तो ये मेरे पास चला जाएगा इधर और ये मेरे पास चला जाएगा इस तरफ। तो E is equal to two pi S L is equal to one over epsilon naught, ये मेरे पास चार्ज इनक्लोज्ड और ये रहा मेरे पास ElectricField, तो ElectricField ये आ गई, ठीक है। कौन सी symmetry? Cylindrical symmetry. Electric field lines moving away from the line.
अब है PlannerSymmetry, ठीक है। PlannerSymmetry में आपको याद होगा कि ElectricFieldLines अगर वो रेडियली आउटवर्ड हों फ्रॉम अ प्लेन तो आपके पास PlannerSymmetry होगी। An infinite plane carries a uniform surface charge density, uh, sigma, find its electric field. तो आपके पास एक शीट है जैसे कि ये है, तो आपने फाइंड आउट करनी है इससे यूनिफॉर्म चार्ज सेपरेटेड है इस पे, और हमने फाइंड आउट करनी है इससे ElectricField क्या है। तो जैसे कि PlannerSymmetry नाम से जस्ट है और हमें पता कैसे चल रहा है, क्योंकि ElectricFieldLines radially outward from a plane, तो आप लोगे पिल बॉक्स या प्लेन लो, वो टैबलेट नुमा गॉसियन सरफेस लोगे। तो ये मेरे पास टैबलेट नुमा गॉसियन स्फीयर है, ये पूरी शीट को यानी कि एक आ, में पेनिट्रेट कर रहा है, आधा नीचे है और आधा ऊपर है, इसका सरफेस सरफेस एरिया ए है। तो इसमें मैंने ये GaussLaw अप्लाई करना है for this given Gaussian surface. तो इसके तीन साइड्स हैं, तो तीन छः साइड हैं बेसिकली। और पहले हम देख लें इसमें कि आपने कैसे ना से चार्ज इनक्लोज लिखना है। तो इस स्फीयर के अंदर जितनी वो शीट आ रही है, शीट का जो पोर्शन आ रहा है वो मेरे पास चार्ज इनक्लोज है। तो सिग्मा को यानी कि हमारे पास होती है charge density is equal to charge divide by area होती है। तो एरिया को इस तरफ ले जाओगे तो आपके पास चार्ज इनक्लोज आ जाएगा। तो जितनी शीट इस गॉसियन स्फीयर के अंदर है वही आपके पास चार्ज इनक्लोज है। अब बात करें दूसरा इसकी राइट हैंड साइड, ठीक है। तो राइट हैंड साइड जो है, लेफ्ट हैंड साइड जो है GaussLaw की, वो हमें ये बताएगी कि इसमें हमारे पास है टोटली छः साइड, एक ये है, एक ये है, एक इस तरफ है, एक ये है, एक ये है और एक डाउनवर्ड है, ठीक है। तो इन्फिनाइट शीट से जो ElectricField है मूविंग रेडियली आउटवर्ड है, ऊपर की तरफ है। तो ये जो आपके पास है ये यहाँ पे कंट्रीब्यूट करेगा Flux, और यहाँ पे ElectricField की डायरेक्शन बिल्कुल वेक्टर एरिया की डायरेक्शन में होगी, ठीक है। वेक्टर एरिया की डायरेक्शन में इन दोनों पैरेलल होंगे। ये यहाँ पे देखें, यहाँ पे दोनों परपेंडिकुलर हैं, यहाँ पर भी इस साइड पे भी परपेंडिकुलर हैं, इस साइड पे भी परपेंडिकुलर, इस साइड पे परपेंडिकुलर, ठीक है। चार साइड से परपेंडिकुलर है तो इन चारों साइड से जो Flux मिलेगा आपको जीरो मिलेगा। लेकिन नीचे पैरेलल हैं, नीचे ElectricField और वेक्टर एरिया दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं। तो टोटल Flux कैलकुलेट करना हमें कोई मुश्किल नहीं है। चार साइड हैं, यहाँ से डॉट प्रोडक्ट जीरो हो रहा है, दो साइड से कंट्रीब्यूट कर रहा है तो वो प्लेन सरफेस है, तो area multiply by electric field, area multiply by electric field, और नी, नीचे और ऊपर से हमें टोटल Flux मिल गया ये। तो दोनों साइड्स मैंने कैलकुलेट कर ली, दो साइड्स के कंट्रीब्यूशन थी। आ, ये अब मैं रिजल्ट दोनों एक दूसरे के इक्वल रखूँगा। ये चार्ज इनक्लोज की जगह पे आ जाएगा सिग्मा ए, सिग्मा ए और एप्सिलॉन not, और Flux टोटल Flux वाली जगह पे आ जाएगा टू ए ई, ए ए से कैंसिल आउट हो जाएगा और हमारे पास A is equal to sigma two epsilon naught into N. N हमारे पास नॉर्मल वेक्टर है, नॉर्मल टू द शीट।
तो यहाँ पे एक और आपको थोड़ी सी हैरान कुन बात मालूम हो शायद कि वैसे हमारे पास जो ElectricField होती है ड्यू टू चार्जेस वो होती है जिसे आप डिस्टेंस से अवे मूव होते हैं, चार्ज से अवे मूव होते हैं, तो वो inversely proportional to R square है, ठीक है। आर स्क्वायर के रिस्पेक्ट से ड्रॉप होगी, यानी कि आप अगर डिस्टेंस डबल करते हैं तो four time ElectricField decrease हो जाएगी, अगर डिस्टेंस ट्रिपल करते हैं तो nine time ElectricField decrease हो जाएगी। लेकिन इस केस में देखें कोई डिस्टेंस का जिक्र ही नहीं है, आर पे डिपेंडेंट नहीं है, आप यहाँ पे हैं, नज़दीक हैं, शीट के दूर हैं, कहीं भी हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ElectricField सेम है। अच्छा, उसकी वजह ये है कि एक तो पहले हमारे पास शीट है वो इन्फिनिट है, और जैसे आप इसे दूर मूव होते हैं, जब नज़दीक हैं तो आपके जो साइट ऑफ जो चार्ज आपकी व्यू में आ रहा है, चार्ज वो कम आ रहा है, ठीक है। लेकिन जैसे आप दूर होते हैं तो आपका जो चार्ज व्यू है वो भी ज़्यादा कौन बनाता है, यानी कि आपका साइट व्यू क्या बनाता है, कौन बनाता है। आप अगर देख रहे हो ना तो उसको आप जिस जो विजन आपके इन फ्रंट होता है वो एक पूरी कोन में कोन होती है, तो आपके पास कोन के जो सर्कल है वो बड़ा होगा और आपकी साइट में चार्ज ज़्यादा आएगा। आप यहाँ से मूव मूव होंगे तो उसी रिस्पेक्ट से ये देखें कोन भी आपके बढ़ती जाएगी और आपकी जो साइट में चार्ज आएगा वो ज़्यादा आएगा। तो डिस्टेंस से ElectricField कम हो रही है, लेकिन चार्ज के बढ़ने से आपके पास जो ElectricField की कंट्रीब्यूशन उन पॉइंट पे बढ़ रही है, तो आपके पास ये चीज़ें दोनों एक दूसरे के प्रोपोर्शनल हैं। जैसे ElectricField डिक्रीज हो रही है एक सिंगल पैच की वजह से, उसी तरह से आपके पास साइट ऑफ जो चार्ज का व्यू है वो बढ़ता चला जा रहा है, दोनों एक दूसरे को इफेक्ट को कैंसिल कर देंगे और आपको नज़र आएगा ये ये कांस्टेंट ElectricField, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि आपके पास जो ये जो पूरी एनालॉजी है या फिर ये पूरा समझने का तरीका डिपेंड करता है कि इन्फिनिट प्लेन हो। अगर इन्फिनिट प्लेन है तो आपके पास ये रिलेशन होल्ड करेगा, अदरवाइज नहीं होल्ड करेगा। अच्छा, ये तो हमारे पास बज़ाहिर तीन सिमेट्रीज थी, सिलेंड्रिकल, स्फेरिकल और प्लेनर। तो ये अक्सर प्रॉब्लम में ये इकट्ठे भी यूज़ हो सकती हैं, ठीक है। जैसे कि दो शीट्स हैं आपके पास, यहाँ पे एक शीट थी, वहाँ पे दो शीट हो सकती हैं, तीन शीट हो सकती हैं, ठीक है। तो वहाँ आप सुपर पोजिशन और प्रिंसिपल एक एक शीट की वजह से ElectricField कैलकुलेट कर लें, सुपर पोजिशन प्रिंसिपल यूज़ करके आप फिगर आउट कर सकते हैं कि ElectricField क्या हो सकती है। दो सिलेंडर हो सकते हैं, दो स्फीयर हो सकते हैं। तो आप इन चीज़ों इन जो हैं तो PlannerSymmetry तीन, ये सिमेट्रीज तीन है, लेकिन आप इनको वाइजली यूज़ करके अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। लास्ट स्लाइड है हमारे पास the curl of electric field. तो ElectricField की Divergence में हमने बहुत ज़्यादा बात कर ली। अब हम कहते हैं कि ElectricField का अगर आप कर्ल कैलकुलेट करते हैं तो आपको क्या हासिल होता है। तो मैं हमेशा जैसे पहले हमने किया कि point charge से हम स्टार्ट करेंगे, बाद में इसको देखेंगे अगर कॉम्प्लिकेट करने की ज़रूरत है या नहीं है। Consider point charge Q at the origin. तो ओरिजिन पे हमारे पास point charge है।
तो अगर आप point charge की ElectricField देखें, लेट से ये हमारे पास point charge है और इसकी ElectricField देखें तो आपको वैसे ही इसमें कर्ल ज़ीरो नज़र आएगा, क्योंकि इसकी जो ElectricField होती है वो रेडियल होती है। ये देखें, ये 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 ये, ठीक है। तो आप इसमें देखें कोई रोटेशन आपको फील्ड में नज़र नहीं आती, लेकिन हम कोई रिग्रेस वे चाहते हैं जिससे हम इसको क्वांटिटेटिवली प्रूव कर सकें कि ElectricField due to a point charge is curlless, ठीक है। तो E is equal to one four epsilon naught Q over R square, ये मेरे पास point charge की ElectricField है, ओरिजिन में पड़ा हुआ है। और एक मैं रिग्रेस वे ये लेता हूँ कि मैं इंटीग्रल कैलकुलेट करता हूँ दो पॉइंट से, कि मैं अगर मूव होता हूँ इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, ठीक है, और ये पाथ फॉर एग्जांपल ये पाथ मैं चूज़ करता हूँ और इस पे पूरे पाथ पे ElectricField को इंटीग्रेट करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है, ठीक है। तो मैंने ये कैलकुलेट करना है इस पूरे पाथ पे इस point charge की वजह से ElectricField को का लाइन इंटीग्रल एवेल्युएट करना है, ठीक। और लाइन एलिमेंट है मेरे पास ये, क्योंकि मैं स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स यूज़ कर रहा हूँ, D L is equal to D R R hat plus R D theta theta hat plus R sine theta D phi phi hat. लेकिन जैसे आप डॉट प्रोडक्ट लेंगे दोनों का, ई और डी एल का, क्योंकि ये ElectricField की जो चार्ज की ElectricField होती है वो रेडियल है, ये देखें वो रेडियल है। आप इनको दोनों का डॉट लोगे तो ये ज़ीरो, सिर्फ आपको यहाँ से कंट्रीब्यूशन मिलेगी, तो डी आर ये आ गया, ठीक है। एक स्मॉल लाइन एलिमेंट पे अगर आप चलते हैं तो आपके पास ये डॉट प्रोडक्ट आएगा। इसको अब आप इंटीग्रेट कर दें। इंटीग्रेट करना बहुत आसान है, one over R square, Q भी वो कांस्टेंट है, one over four pi epsilon naught भी कांस्टेंट है। वन ओवर are square की इंटीग्रेशन अगर आप करेंगे तो आपके पास आएगा माइनस वन ओवर are. उसके बाद अगर आप लिमिट पुट कर दें तो आपके पास ये है, ठीक है, अपर लिमिट के साथ माइनस आया हुआ देख लें आप, तो one over R, lower limit के साथ प्लस है क्योंकि इंटीग्रेशन करेंगे तो minus one over R result आएगा इसका। अब अगर आप इस पाथ को क्लोज कर देते हैं, यानी कि इन दोनों पॉइंट्स को सेम कर देते हैं, दोनों से मिला देते हैं, ठीक है, यानी कि ये जो लाइन थी, ये जो आपको थ्रेड नज़र आ रही है जिस पाथ पे चले थे, इन दोनों को अगर हम मिला दें, सेम पॉइंट बना दें, तो आपके पास आएगा ज़ीरो, ठीक है। ये आप देख लें यहाँ पे, ये वन ओवर are हो जाएगा, माइनस वन ओवर are हो जाएगा, ये ज़ीरो, टोटली इंटीग्रल हमारे पास जो हो जाएगा वो ज़ीरो बन जाएगा। तो ये रहा मेरे पास कर्ल। स्टोक्स थ्योरम के मुताबिक मैं इसको कन्वर्ट कर सकता हूँ। यहाँ पे हमारे पास डॉट डी ए आ जाएगा, ठीक है, डी ए मिसिंग है। तो लाइन इंटीग्रल को मैं सरफेस इंटीग्रल में कैलकुलेट कन्वर्ट कर सकता हूँ, लेकिन ये लाइन इंटीग्रल हमारे पास होना चाहिए क्लोज लाइन इंटीग्रल। तो क्लोज लाइन इंटीग्रल यानी कि एक ये लाइन है और क्लोज है, ठीक है। इस पर अगर आप ElectricField की डीएल को लाइन पे इंटीग्रेट करें ElectricField को, या ElectricField का कर्ल लें और इस सरफेस पे आप इंटीग्रेट कर दें जो इस लाइन को अटैच है, वो बात एक ही होती है, इसी को स्टोक्स थ्योरम कहते हैं। तो ये इक्वल टू ज़ीरो है, इसका मतलब है हमारे पास curl of electric field equal to zero है, क्योंकि हमने कोई एक आर्बिट्रेरी वो लाइन ली हुई थी, तो आपके पास इसको आप इंटीग्रेट को ड्रॉप कर सकते हो। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि ElectricField का जो कर्ल है वो हमें मिलेगा ज़ीरो। आपके पास कई सारे चार्जेस हैं, जैसे कि ये है, तो आपके पता है कि ElectricField के केस में हमारा सुपरपोजिशन प्रिंसिपल होल्ड करता है। तो किसी भी पॉइंट पे जो ElectricField होगी वो उन सारे चार्जेस का की ElectricField का वेक्टर सम होगी। तो आप इन पे अगर कर्ल अप्लाई करते हैं तो हर ElectricField पे कर्ल अप्लाई होगा जो कि इंडिविजुअली इक्वल टू ज़ीरो होगा। ठीक है, तो टोटल ElectricField जो आपको मिलेगी वो ज़ीरो मिलेगी। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक में जो ElectricField होती है उसका कर्ल हमेशा ज़ीरो होता है। तो अगर आपने पहचानना हो कि कोई electric field electrostatic electrofield ElectricField है या नहीं है, आप उसका कर्ल कैलकुलेट करो। अगर वो कर्ल ज़ीरो नहीं आता तो इसका मतलब है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक ElectricField नहीं है। अगर कर्ल ज़ीरो आता तो फिर आप कह सकते हैं कि हाँ ये इलेक्ट्रोस्टैटिक ElectricField हो सकती है।